नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Guruji world exam study platform में। This is DHEERAJ DWIVEDI from Guruji world. उम्मीद है आप रोजाना की तरह बहुत अच्छे होंगे, परिवार, माता-पिता एवं सभी बेहतरीन और उम्दा होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे भारतीय संविधान INDIAN CONSTITUTION का पहला प्रैक्टिस सेट, जिसमें क्वेश्चंस की संख्या होंगी केवल 25 क्वेश्चन होंगे। और हमने क्वेश्चंस आपके अकॉर्डिंग, आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं वही लिख लिए हैं। और ये याद रखना है हर बहन हर भाई को कि जो क्वेश्चन ना आए उनको नोट डाउन करें, हर क्वेश्चन को नोट डाउन भी नहीं करना है। और ये भी याद रखें कि इनमें क्वेश्चंस हम सबसे पहले चार क्वेश्चन लेंगे अनुच्छेद से, ठीक है। तो सबसे पहला क्वेश्चन हम लेते हैं, ये स्टार्ट हो चुका है, काउंटडाउन स्टार्ट हो चुका है एग्जाम का। और याद ये रखना है कि हर बहन हर भाई के लिए सुबह आठ बजे से लेकर रात के बारह बजे तक क्लासेस का सिलसिला थमता नहीं है। मैं बैठने वाला नहीं हूँ, आप अपना सोच लो आपको क्या करना है। आने वाली पीढ़ी अगर सुधारना चाहते हो तो अगर आज मेहनत कर लोगे तो आने वाला समय बेहतर और उम्दा हो जाएगा। पहला स्क्रीन पर लेते हैं बिना किसी रुकावट का क्वेश्चन। सब्सक्राइब कर लेना, अच्छा लगेगा क्योंकि आपसे शोभा नहीं देता है कहने को, ठीक है ना साहब, आप हमारा परिवार हैं। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में यह अंकित है कि भारत अर्थात इंडिया राज्यों का संघ होगा? अनुच्छेद एक हो जाएगा। याद रखना है मेरे भाई, जब भी अनुच्छेद एक पूछे तो भारत क्या होगा? राज्यों का संघ होगा। राज्य क्या है सर? अगर पूछे कि भारत क्या है, देश है या राष्ट्र है, क्वेश्चन में ये भी ऑप्शंस में मिलेगा राज्यों का संघ। तो क्वेश्चन का जब भी ऑप्शन में राज्यों का संघ ऑप्शन हो तब ऐसे मारना, जब अनुच्छेद दिया हो तो फर्स्ट मारना। तो इंडिया क्या है? इंडिया ना तो देश है ना ही आपको राष्ट्र मारना है ऑप्शन में। आपको अगर ऑप्शन में मिले कि राज्यों का संघ तो वही मारना, क्योंकि यही व्याख्या INDIAN CONSTITUTION में की गई है। अगर बात करें अनुच्छेद एक के तहत तो ये हो गया। अनुच्छेद दो में क्या है कि नए राज्यों का पुनर्गठन होगा, नए राज्यों की स्थापना। क्वेश्चन में अगर आए कि नए राज्यों की स्थापना किस अनुच्छेद के तहत होगी, अनुच्छेद दो। अगर क्वेश्चन में यह आए कि नए राज्यों की गठन की बात छोड़ो, सीमाओं का निर्धारण, अगर सीमा तय करेंगे तो कौन सा होगा, तो अनुच्छेद तीन होगा। तो फिलहाल ऑप्शन नंबर जाएगा फर्स्ट के साथ राइट आंसर। नेक्स्ट वन की बात करें क्वेश्चन नंबर टू, देखिएगा भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में अंतर्राष्ट्रीय शांति की बात कही गई है? INDIAN CONSTITUTION में कौन सा ऐसा अनुच्छेद है जिसमें अंतर्राष्ट्रीय शांति की बात कही गई है? अब देखिए इस क्वेश्चन को थोड़ा सा अगर मैं ट्रिकी वे में ले लेता हूं तो बहुत ही अच्छी तरीके से चीज़ें आपको समझ में आ जाएंगी। जैसे अगर हम आपसे कहें कि अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा शांति कह सकते हैं इसको, ठीक है, और ये सर जाता है ना, ये सर जाता है 36 से इक्यावन अनुच्छेद होता है ना, ये सर नीति निदेशक तत्वों में होता है। नीति निदेशक तत्व आपसे पूछे कहाँ से लिए गए हैं? आयरलैंड के संविधान से लिए गए हैं। नीति निदेशक तत्व भारत के संविधान में कितने अनुच्छेद से कितने तक है? 36 से इक्यावन तक हैं। तो इक्यावनवा जो संविधान जो अनुच्छेद है वो राइट हो जाएगा। याद कैसे करोगे? जैसे अगर आप पूजा स्थल पर जाते हो, गुरुद्वारा में जाते हो, कहीं पर भेंट चढ़ाते हो, मंदिर मस्जिद की बात करते हो, तो आप सौ रुपये तो देते नहीं हो ना, एक सौ एक रुपये आप ज़्यादातर देते हो। अगर 21 की बात होती तो 21 देते हो, इक्यावन की बात होती तो इक्यावन रुपए देते हो। तो मेरी ट्रिक क्या है, आप किसके लिए देते हो? आप कहते हो सर भगवान को पुण्य करूँगा, मंदिर मस्जिद में लग जाएगा और कहीं ना कहीं मन को क्या मिलेगी, मन को शांति मिलेगी। रुपए कितने दिए? ऑप्शन में कोई बताओ, इकतीस रुपए मंदिर में चढ़ाता है, छत्तीस चढ़ाता है, अड़तीस चढ़ाता है, कोई कभी नहीं चढ़ाता है। इसलिए राइट आंसर जाएगा सर इक्यावन के साथ। जिंदगी में नहीं भूलोगी आप, आप मेरे को भी याद रखोगे कि सर ने ऐसा बता दिया, कभी भूलेंगे नहीं हम। क्वेश्चन नंबर तीसरा, तीसरा कह रहा है सर संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति अध्यादेश जारी करता है? यहां पर कोई ट्रिक नहीं है, बस ये है कि दो अनुच्छेद आपको याद रखने हैं। जैसे यहां पर बहुत सिंपल है, अध्यादेश जारी करता है। अध्यादेश, अब देखो अध्यादेश का मतलब मैं ट्रिक आपको बना देता हूं, बन गई ट्रिक मेरी, बन गई ट्रिक भैया। देखो देखिए यहाँ पर अगर हम आपसे बात करें तो राइट आंसर तो जाएगा ऑप्शन नंबर सी के साथ, यानी 123 हो जाएगा। अब ट्रिक क्या है, जैसे अगर आप छोटे थे या फिर अब अगर आप बड़े हो गए हो, मैराथन में भाग लेते हो, मैराथन मतलब किसी रनिंग में भाग लेते हो, तो आपके जब छोटे थे तो आपका एक दोस्त यहाँ खड़ा होता था, दो दोस्त यहाँ, दूसरा यहाँ था, तीसरा यहाँ था। पीछे से आपके चाचा या पिताजी क्या कहते थे भैया, यही कहते थे कि हम जैसे ही वन टू थ्री पढ़ें तुरंत भाग जाना और सबसे पहले कौन पहुंचेगा रनिंग में। तो हम क्या करते थे, हम आदेश देते थे और हम क्या करते थे, one two three ready go, आदेश। अध्यादेश को मैंने आदेश कर दिया और अनुच्छेद कौन है, वन टू थ्री, क्योंकि गिनती एक दो तीन तक ही पढ़ी जाती हैं। ये भी मेरे को भूल नहीं पाओगे और क्वेश्चन भी नहीं भूल पाओगे और आंसर भी फटाक से लगा दोगे। अगर क्वेश्चन में आए कि धन विधेयक किसमें है, धन विधेयक सर किसमें है, तो धन विधेयक दोस्तों कानून आपका है, यहां पर चला जाएगा 110 के हिसाब से। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की बात करें, क्वेश्चन नंबर चार, संविधान के किस अनुच्छेद के द्वारा संघ एवं राज्यों के लिए लोक सेवा आयोग का प्रावधान किया गया है? 310, 312, 314, 315। लोक सेवा आयोग की बात कर रहा है सर, 314 की बात करेंगे क्या? आंसर क्या हो जाएगा सर? ऑप्शन नंबर 315। बच्चे यहाँ पर देखिए सी सभी मार रहे हैं, भैया 314 काहे मार रहे हो आपको? इतना भी हमने आपको अच्छी तरीके से पढ़ाया है ना सर जी, लेकिन कोई बात नहीं, ये पहली क्लास है ना प्रैक्टिस की, हमने पहले संविधान आपको अच्छी तरीके से पढ़ाया, टेंशन मत लेना। संविधान बार बार रिवीजन में रहेगा, एग्जाम के पहले कितनी बार रिवीजन करवाएंगे आपको खुद नहीं अंदाजा रहेगा, इसलिए हर बहन हर भाई अच्छी तरीके से वॉच करते रहें वीडियो को। ऑप्शन नंबर डी के साथ चला जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करेंगे, देखिएगा भारतीय संघ में किसी राज्य को सम्मिलित करने का अधिकार किसे है?
अगर राज्य एक से ज़्यादा हमें यहाँ पर लेना पड़ रहा है या फिर हम किसी राज्य के दो टुकड़े कर रहे हैं और एक राज्य को हम अलग बना रहे हैं, यूपी की बात करी, उत्तराखंड की बात करी, तेलंगाना की बात करी, आंध्र प्रदेश की बात करी, है ना, तो हम ये कहते हैं सर किसी राज्य को सम्मिलित करने का अधिकार किसे है, तो वो है सर संसद को, पार्लियामेंट की बात करते हैं। पार्लियामेंट कितने लोगों से बनती है? राज्यसभा से बनती है, लोकसभा से बनती है और प्रेसिडेंट यानी राष्ट्रपति से बनती है। इनमें कोई भी एक कम नहीं होना चाहिए, नहीं तो संसद का निर्माण नहीं हो सकता है। फिलहाल चला जाएगा सर बी के साथ। संसद में कितने सदन होते हैं? एक लोकसभा, एक राज्यसभा। ये सर होता है निम्न सदन, ये होता है अस्थायी सदन और ये होता है लोकप्रिय सदन भी कहते हैं। ये होता है सर उच्च सदन, ये होता है अ, ये होता है स्थायी सदन, ये भंग नहीं होता, और ये सर होता है विद्वानों का सदन, है ना। ये सारे क्वेश्चन आपको पूछे जा चुके हैं कि कौन सा विद्वानों का सदन है, तो राज्यसभा है। उच्च सदन राज्यसभा है। स्थायी होने वाला सदस्य, स्थायी होने वाला सदन राज्यसभा, वो राज्यसभा हो जाएगा। तो फिलहाल ऑप्शन नंबर बी के साथ चला जाएगा, संसद पार्लियामेंट के साथ चला जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करेंगे। उन्नीस सौ तिरपन में गठित राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष कौन थे? न्यायमूर्ति Fazal Ali, Vallabh Bhai Patel, V R Ambedkar, K M Munshi. उन्नीस सौ तिरपन की बात करें गाइस तो यहाँ पर राइट आंसर जाएगा सर न्यायमूर्ति फजल अली साहब यहाँ पर हो जाएँगे। उन्नीस सौ तिरपन में देखना, उन्नीस सौ तिरपन में गठित राज्य पुनर्गठन आयोग, तो यहाँ पर आपको डायरेक्ट बता रहा है, इस क्वेश्चन को याद रखना, मैं क्वेश्चन पूछ सकता हूं आपसे, आगे भी क्वेश्चन पूछ सकता हूं। देखिएगा, जब राज्य पुनर्गठन आयोग की बात करते हैं ना, तो उसके बाद एक और पुनर्गठन आयोग आया था उन्नीस सौ छप्पन में भी आया था। लेकिन अगर मैं आपसे बात करूं कि कौन अध्यक्ष थे, न्यायमूर्ति फजल अली थे। मतलब क्या है कि जब भी अगर किसी भी क्षेत्र के राज्य को हम गठित कर रहे हैं, या फिर हम भाषाई क्षेत्र पर गठित कर रहे हैं उसको, या तो फिर हम किसी आर्थिक स्थिति के आधार पर, या तो फिर हम सीमाओं के आधार पर गठित कर रहे हैं, तो उसमें एक अध्यक्ष होता था। तो अध्यक्ष का नाम था कौन सर? यहाँ पर फजल अली साहब थे। ऑप्शन नंबर फर्स्ट के साथ चला जाएगा। इसी तरीके से मैंने क्वेश्चन नंबर सेवन पिछली बार भी बताया था, काफ़ी विवादों में रहता है, इस क्वेश्चन को अच्छी तरीके से देखिएगा। भाषाई आधार पर राज्यों का पुनर्गठन कब किया गया? तो भाषाई आधार पर मैंने अभी ऊपर क्या बताया था आपको, पहले तो आंसर आप क्लियर करो। मैंने अभी आपसे ऊपर कहा कि उन्नीस सौ तिरपन में गठित राज्य पुनर्गठन आयोग, तो मतलब क्या है कि राज्य पुनर्गठन आयोग का मतलब है कि राज्यों का पुनर्गठन जो आयोग हुआ था वो उन्नीस सौ तिरपन यानी गठित हुआ था, चला जाएगा। लेकिन अगर बात करें इसके बाद भी हुआ है सर, तो इसमें उन्नीस सौ तिरपन और उन्नीस सौ छप्पन में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है एग्जाम में जब ये क्वेश्चन आता है। लेकिन आपको क्या याद रखना है, आपको ये याद रखना है कि आंध्र प्रदेश जब गठित हुआ था ना, गठित हुआ था भाषा के आधार पर, वो कब हुआ था? उन्नीस सौ तिरपन में हुआ था। अध्यक्ष कौन है सर? अध्यक्ष कौन है? फजल अली साहब हो जाएंगे। नेक्स्ट वन की बात करें क्वेश्चन नंबर एट, भाषाई आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य कौन सा था? हमने आपसे कहा अनुच्छेद एक कहता है भारतीय राज्यों का संघ होगा।
अनुच्छेद दूसरा कहता है कि नए राज्यों का गठन हो सकता है। अनुच्छेद तीन कहता है कि नए राज्यों के गठन की बात करो, चाहे राज्यों की सीमाओं की बात करो, तो जो राज्य की सीमा होती है वो अनुच्छेद तीन में आती है। फिलहाल अगर हम कहें कि गठित भारत का प्रथम राज्य कौन सा था, तो दोस्तों ये रहेगा आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश की बात करें तो आंध्र प्रदेश की दोस्तों अगर हम बात करें तो हम इसको हम एपी कह सकते हैं। और एपी की बात करें तो इसमें राजधानी की बात करें तो इसमें जो आपके तेलुगु भाषा की बात आती है, यानी भाषाई क्षेत्र की तेलुगु की बात आती है। आंध्र प्रदेश से एक और क्वेश्चन जीके का मुझे याद आ रहा है तो मैं बता ही देता हूँ। आंध्र प्रदेश में एक क्वेश्चन आता है कि ये बताओ कि सर तंबाकू उत्पादन जो है, तंबाकू अनुसंधान केंद्र, केंद्रीय तंबाकू अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है? हमेशा याद रखना केंद्रीय पूछता है, केंद्रीय तंबाकू, तो वो आपका कहाँ है? आंध्र प्रदेश के कहाँ पर है? राजमुंदरी में है। कहाँ है? आंध्र प्रदेश के राजमुंदरी में है। तो क्वेश्चन बहुत बार ये आया है, कभी-कभी आंध्र प्रदेश दिया भी नहीं होता है तो राजमुंदरी दिया होता है, तो राजमुंदरी में आपको याद रखना है। फिलहाल ऑप्शन नंबर चला जाएगा डी के साथ। क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करेंगे। पांडिचेरी को किस वर्ष भारतीय संघ में शामिल किया गया? पांडिचेरी की बात करें तो दोस्तों 1956, 1968, उन्नीस सौ उनसठ या फिर उन्नीस सौ अट्ठावन के साथ चला जाएगा। जल्दी से इस क्वेश्चन का आपको आंसर देना है, टेंशन लेने वाली बात सर जी नहीं होनी चाहिए। बहुत ही ज़बरदस्त क्वेश्चन है, बहुत ही गजब का क्वेश्चन है और अच्छी तरीके से इसको पढ़िएगा, इसको देखेगा। यहाँ पर गलत हो जाता है कोई बात नहीं, कोई गलत हो जाता होने दीजिएगा। क्वेश्चंस तो इसीलिए होते हैं ना सर गलत होने के लिए, लेकिन एग्जाम के पहले आपको पूरा तैयार कर देना है। उन्नीस सौ उनसठ के साथ पांडिचेरी को हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। संघ, संघ में शामिल किया गया था, आपको पता ही है। फिलहाल अगर हम बात करें क्वेश्चन नंबर टेन, बहुत ही ज़बरदस्त क्वेश्चन है। भारतीय संविधान निम्नलिखित में से कौन सी नागरिकता को प्रदान करता है? मतलब हम लोगों को जब नागरिकता मिलती है ना, हम हुए आप हुए, है ना, कोई भी बहन वीडियो देख रही है, कोई भी भाई वीडियो देख रहा है आप, उनमें से क्या है ना, आपको भी जो नागरिकता मिली है वो हमें भी मिली होगी। तो हमें कौन सा संविधान हमारा क्या देता है, एकल देता है या दोहरो, दोहरी देता है या फिर दोनों देता है? तो हमारी नागरिकता जो है ना वो एकल नागरिकता है साहब, एकल नागरिकता है। अमेरिका में चले जाओगे तो आपको डबल मिल जाएगी, लेकिन अगर हम बात करते हैं एकल नागरिकता मतलब है कि एक देश में एक ही नागरिकता आप ले सकते हैं, अन्य की बात नहीं, तो यहाँ पर समाप्त हो जाएगी। लेकिन अगर हम बात करें तो ऑप्शन नंबर किसके साथ चला जाएगा, फर्स्ट के साथ चला जाएगा। नागरिकता के प्रावधान की बात कर लेते हैं, थोड़ा सा आपको बता देते हैं कि नागरिकता किस भाग में है। तो मेरे भाई नागरिकता का अगर भाग पूछे तो आपसे याद रखना है कि भाग दो में कहाँ पर है, भाग दो में आपका क्या है, नागरिकता है। और अगर आपसे पूछे कि अनुच्छेद में क्या है, अनुच्छेद में आप नागरिकता की बात करते हो तो अनुच्छेद फाइव टू इलेवन की बात कर लेते हो ना, तो ये भी आपको याद रखना है। भारत का प्रथम नागरिक कौन होता है? भारत का प्रथम नागरिक राष्ट्रपति को माना जाता है। जनता क्या है, सर्वोपरि मानी जाती है। फिलहाल ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा। चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब कर लें और चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। GURUJI WORLD EXAM STUDY सुबह 11 बजे से लिखा है, लेकिन यहाँ पर रात सुबह अब टाइम चेंज करके सुबह 8 बजे से लेकर रात के 11 बजे तक क्लासेस आपको लाइव मिलती हैं। और सभी आपका प्यार मेरे मेरे को बहुत ही ज़्यादा मोटिवेट करता है, यानी एक शिष्य का प्यार, एक भाई का प्यार, एक बहन का प्यार आप सभी हमारे हैं। और हमारा प्यार ना जितना आप प्यार देते हो मैं उतनी ज़्यादा वीडियो बनाता हूँ, याद रखिएगा। इसलिए कभी-कभी ऐसा होता है कि हम भी टूट जाते हैं अगर आपका मोटिवेशन हमें नहीं मिलता है। इसलिए ज्वाइन करिए Telegram group G U R U J I W O R L D. अपना लोगो बिल्कुल ध्यान रखें, लोगो कैसा रहेगा, लोगो आपका वैसे ही रहेगा ग्रीन कलर वाला, ठीक है। आपको सर्च कर लेना है क्वेश्चन नंबर इलेवन। तो इसलिए याद रखिएगा, मोटिवेशन हम भी आपको देते हैं, मोटिवेशन आपसे भी हमें बहुत मिलता है, इसलिए हम आपके बहुत शुक्रगुजार हैं। आप सभी को सैल्यूट, आपके माता-पिता को बहुत सारा प्यार मेरी तरफ से। इस क्वेश्चन नंबर इलेवन, भारत की नागरिकता किस प्रकार प्राप्त की जा सकती है? भारत की नागरिकता जन्म से प्राप्त की जा सकती है। अगर आप पैदा हुए हो, हमें पैदा हुए, हम पैदा हुए भैया यहाँ पर, तो हमें मिल गई, स्वतः मिल गई, क्योंकि हम स्वतंत्र होने के बाद पैदा हुए हैं। वंशानुक्रम की बात करें, वंशानुक्रम हेरिडिटी से मिल जाती है, यानी हमारे पूर्वज हमारे यहाँ थे। देसीकरण की बात करें तो यहाँ से भी मिल जाती है, तो ऑप्शन नंबर डी के साथ चला जाएगा। नेक्स्ट वन की बात करें क्वेश्चन नंबर बारह, क्वेश्चन नंबर बारह की बात करें, भारतीय नागरिकता, भारतीय नागरिकता अनुच्छेद पाँच से ग्यारह की बात करता है, भाग दो की बात करता है, भारत में एकल नागरिकता का प्रावधान है। तीन क्वेश्चन ये हो गए। भारतीय नागरिकता का अंत किस प्रकार किया जा सकता है? नागरिकता का परित्याग करने पर, बिल्कुल त्याग कर दीजिएगा, नागरिकता खत्म हो जाएगी। अमेरिका की ले लो जाके, परित्याग कर दो इंडिया की तो खत्म हो जाएगी। सरकार द्वारा नागरिकता छीनने से, सरकार अगर नागरिकता आप गलत काम करते हो, सरकार नागरिकता आपकी छीन लेगी, आपको खत्म भगा दिया जाएगा, ठीक है। अन्य देश की नागरिकता ग्रहण करने से अगर अन्य देश की खत्म आपने ले ली और भारत की क्या हो जाएगी, स्वतः खत्म हो जाएगी, इसलिए ऑप्शन नंबर डी के साथ चला जाएगा। बहुत बढ़िया। क्वेश्चन नंबर तेरह की बात करेंगे, ये रहा क्वेश्चन नंबर तेरह। निम्नलिखित में से कौन सी शर्त भारत की नागरिकता प्राप्त करने के लिए नहीं है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये। देखिए तीन क्वेश्चन मैंने नागरिकता से लिए थे, तीन क्वेश्चन चार क्वेश्चन मैंने अनुच्छेद से स्टार्टिंग में लिए। क्या मतलब है, भाषाई आधार पर लेने के लिए मैंने तीन चार क्वेश्चन लिए। तो यहाँ पर मतलब यही है सर कि हर क्वेश्चन को आपके दिमाग में सेट करने की कोशिश करें, ठीक है ना साहब। हर बहन हर भाई क्वेश्चन नंबर तेरह को आराम से लगा सकते हैं कि संपत्ति स्वामित्व, अधिवास, अधिवास मतलब क्या है ना, आप वास कर रहे हो, पंजीकरण से ले सकते हो, आप पहले से वास कर रहे हो भारत में, पंजीकरण के द्वारा आप नागरिकता ले सकते हो। वंशानुक्रम अगर आपका कोई माता पिता में से यहाँ पर है तो आप यहाँ पर पहले किसी के ही हो, ठीक है, नागरिक हो। और संपत्ति स्वामित्व के आधार पर आप नागरिकता को प्राप्त नहीं कर सकते हो, ऑप्शन नंबर डी के साथ चला जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौदह की बात करेंगे, क्वेश्चन नंबर चौदह में एक करेक्शन है यहाँ पर, यहाँ पर सर कर लीजिएगा आप नौ। अब जवाब दीजिएगा, अब जवाब दीजिएगा, अब जवाब दीजिएगा। वर्तमान में भारत में राज्यों एवं केंद्र शासित जो है प्रदेशों की संख्या क्या थी? तो अगर हम बात करें दोस्तों यहाँ पर उनतीस और सात, सत्ताईस एवं आठ, अट्ठाईस एवं नौ या फिर उनतीस एवं आठ। जब भी 2014 की बात करते हैं तो भारत में एक 2014 में एक राज्य जुड़ा था जिसका नाम था तेलंगाना, आंध्र प्रदेश से राजा जो है अलग होके बना था, ठीक है। लेकिन अगर हम बात करें दोस्तों यहाँ पर पहले उनतीस राज्य हो गए थे, अभी क्या हुआ, जम्मू एंड कश्मीर को हटाकर दोस्तों उसको राज्य को छोड़कर उसको 28 राज्य कर दिया गया, एक राज्य कम कर दिया गया और वहाँ के दो केंद्र शासित बना दिए गए। तो हम ये कह सकते हैं सर जी यहाँ पर क्या हो सकते हैं, अभी जब जब भी नई किताबों में आएगा तो क्या होगा क्या नहीं होगा, लेकिन फिलहाल जो आंसर जाएगा सी के साथ चला जाएगा, क्योंकि अट्ठाईस राज्य फिर से हो गए हैं और दो केंद्र शासित बढ़ गए हैं, तो अट्ठाईस राज्य और नौ केंद्र शासित हो गए हैं, सात से बढ़कर नौ हो गए हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह की बात करेंगे।
भारतीय संविधान में नागरिकों के मूल अधिकारों का वर्णन है। भारतीय संविधान में नागरिकों के मूल अधिकारों का वर्णन है दोस्तों। जब भी हम कहते हैं मूल अधिकार, मूल अधिकार एक अलग होता है, मूल अधिकार लिया गया है यूएसए से, जबकि मूल कर्तव्य, मूल कर्तव्य दोस्तों एक अलग होता है, जिनकी संख्या आप 11 कहते हो और इनकी संख्या आप 6 कहते हो। मूल कर्तव्य की संख्या 11 की बात करते हो तो ये लिए गए हैं आपके रूस से, यानी सोवियत संघ की बात करते हो। मूल कर्तव्य और मूल अधिकार यानी अधिकार की बात करेंगे तो दोस्तों ये अधिकार जो होते हैं ये फंडामेंटल राइट्स जो होते हैं आपके लिए होते हैं, हमारे लिए होते हैं, ठीक है, नागरिकों के लिए होते हैं, जो बारह सौ बारह से पैंतीस अनुच्छेद के तहत जाते हैं। अनुच्छेद 12 से 35 अगर पूछे कि मूल अधिकार कितने हैं, 6 हैं। वर्तमान में पहले कितने थे सर, 7 थे, ठीक है, याद रखेंगे। फिलहाल ऐसे क्वेश्चन सभी आएंगे, फिलहाल मैं बताऊंगा, टेंशन मत लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 16, ये क्वेश्चन इसलिए मैंने छोड़ दिया था कि अब मैं बताऊंगा आपको। वर्तमान में भारतीय नागरिकों को कुल कितने मूल अधिकार प्राप्त हैं? सुनिए साहब, जब भी हमसे आपसे कहें मूल अधिकार कहाँ से लिए गए हैं, पहला क्वेश्चन यूएसए से, ठीक है, पहला क्वेश्चन हो गया। दूसरा क्वेश्चन आपसे पूछे कि मूल अधिकार कितने हैं, तो मूल अधिकार 6 हैं, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन हो गया कब सर, प्रेजेंट में, कब सर, प्रेजेंट में। तीसरा क्वेश्चन आपसे ये पूछे कि पहले कितने थे, पहले का मतलब है क्वेश्चन में पहले नहीं लिख के आएगा, क्वेश्चन में ऐसे लिख के आएगा मूल संविधान में, मूल संविधान में मूल अधिकारों की संख्या कितनी थी, तो 7 थी। तीन क्वेश्चन हो गए, ध्यान दीजिएगा। चौथा क्वेश्चन, 7 थी तो वो एक कौन सा नहीं है, वो एक नहीं है, संपत्ति का अधिकार खत्म हो गया है, ठीक है। पांचवा क्वेश्चन, संपत्ति का अधिकार अब क्या बन गया है, एक बन गया है कानूनी अधिकार बन गया है। पांच क्वेश्चन। छह क्वेश्चन, छठा क्वेश्चन क्या हो सकता है बताओ, जल्दी से बताओ। छठा क्वेश्चन मैं अभी नीचे आपको बताऊंगा इस कानूनी के अधिकार से। तो इस फिलहाल इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या जाएगा सर, वर्तमान में पूछा है छः है, अगर यहाँ पर मूल लिखा होता तो सात मार देते, फिलहाल क्या हो जाएगा सर, छः हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। मूल अधिकारों को परिवर्तित कराने की शक्ति किसे है? अगर आपको कोई भी अधिकार नहीं मिल रहा है तो वो आपको लेने के लिए कहाँ जाना पड़ेगा? संसद के पास जाना पड़ेगा या राष्ट्रपति के पास या उच्च न्यायालय, उच्चतम न्यायालय पास, या सिर्फ उच्चतम न्यायालय? तो सिर्फ की बात तो गलत है। आप किसी भी कानून को प्राप्त करने, अधिकार को प्राप्त करने के लिए उच्च या उच्चतम न्यायालय की शरण ले सकते हैं, न कि राष्ट्रपति न संसद की तरफ जा सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर चला जाएगा C is right one. Clear, option number C is right answer हो जाएगा। बहुत बढ़िया, क्या बात है सर, सैल्यूट है आप सभी को। क्वेश्चन नंबर 18 से आपको दो क्वेश्चन मैं बताऊंगा, दिमाग में रखिएगा।
प्रेस की स्वतंत्रता का अधिकार निहित है, प्रेस की स्वतंत्रता का अधिकार निहित है अनुच्छेद 19 ए, अनुच्छेद 19 बी, अनुच्छेद 21 ए या अनुच्छेद 24 बी। अनुच्छेद 21 ए के तहत आप कहते हो सर 6 से 14 साल के बच्चों की एज की बात करते हो क्या, लेकिन प्रेस की स्वतंत्रता की बात करते हैं 19 ए के साथ चला जाएगा। लेकिन यहीं पर गाड़ी नहीं थमती है मेरे भाई, क्वेश्चन तो आपका ये बनता है, कहता है कि प्रेस स्वतंत्रता दिवस, भारत में अक्सर प्रेस की स्वतंत्रता, यानी अगर प्रेस का मतलब क्या है, प्रेस का मतलब कपड़े वाली प्रेस नहीं, प्रेस की स्वतंत्रता का मतलब है कि अपनी अभिव्यक्ति आसानी से आज़ादी में कह सकते हो। प्रेस दिवस कब मनाते हैं? प्रेस दिवस हम मनाते हैं 3 मई को, और मई से मुझे ध्यान आया 1 मई को अपन लोग क्या मनाते हैं, मजदूर दिवस भी मनाते हैं। तो ये 4 क्वेश्चन हो गए, ठीक है, याद रखेंगे। अनुच्छेद 19 में अगर क्वेश्चन में ऐसे लिखा हो 19, 20, 21, 22, तो अगर आपसे पूछ दिया जाए कि प्रेस की स्वतंत्रता किसमें है तो आपको 19 लगा देना है, फिर तो ए बी का मतलब ही नहीं रहता, ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा। क्वेश्चन नंबर 19, हमने आपसे कहा कि अधिकारों की संख्या कितनी है वर्तमान में, 6। मूल संविधान में कितनी थी, 7 थी, एक हट गया, कौन सा हट गया, वो हट गया संपत्ति का अधिकार, तो अब कितनी हो गई, 6 हो गई। चलो हट गया ठीक है। संपत्ति का अधिकार किस संविधान संशोधन के द्वारा मूल अधिकार से हटा लिया गया, बयालीसवां, तैतालीसवां, चौवालीसवां, छियालीसवां। आज तक का सबसे ज़बरदस्त क्वेश्चन है, इसलिए इस क्वेश्चन को नज़रअंदाज नहीं कर सकते आप। क्यों? क्योंकि मैंने इसी क्वेश्चन पर आपको वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट, वैसे तो सभी हैं इंपॉर्टेंट, लेकिन यह क्वेश्चन बच्चे गलत अक्सर करते हैं, अक्सर 42 लगा के चले आते हैं, लेकिन आपका जो आंसर रहेगा वो 44। अधिकतर संविधान संशोधन में बयालीसवां संविधान संशोधन ही माना गया है, लेकिन कुछ समय बाद 1978 का समय आया और ये 1976 का समय था, इसमें समाजवाद, धर्मनिरपेक्ष बहुत सारी चीज़ें जोड़ी गईं, लेकिन चौवालीसवां संविधान संशोधन एक ऐसा था जो 2 साल बाद आया था 1978 में, और इसको संपत्ति को अधिकार को हटा दिया गया। तो फिलहाल सी के साथ लगाना, ना कि ए हो जाएगा, 44 हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर 20, वर्तमान में संपत्ति का अधिकार एक प्रकार का क्या है, मूल अधिकार है, नैसर्गिक अधिकार है, विधिक अधिकार है या फिर नन ऑफ these है, बताएँगे। इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपको देना है। वर्तमान में संपत्ति का अधिकार एक प्रकार का किस तरीके का अधिकार है, तो भैया जी इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर जाएगा वो चला जाएगा विधिक अधिकार। क्यों? क्योंकि मैंने आपको बता दिया है कि चौवालीसवें संविधान संशोधन से तो हटा दिया गया, लेकिन इसको बताया था मैंने अभी ऊपर आपको कि इसको कानूनी अधिकार बना दिया गया। कानूनी का मतलब होता है विधि वाला अधिकार, विधि का मतलब होता है विधिक अधिकार। ऑप्शन नंबर चला जाएगा सी के साथ। संपत्ति को अधिकार को जोड़े कितने अधिकार हुआ करते थे पहले? 7 अधिकार हुआ करते थे। फिर से सुन लीजिएगा, मूल संविधान में सात मूल अधिकार होते थे, वर्तमान में मूल अधिकारों की संख्या छः है। मूल अधिकारों को कहाँ से लिया गया है? यूएसए से लिया गया है। और कितने अनुच्छेद से कितने अनुच्छेद तक है? बारह से पैंतीस अनुच्छेद तक भारत में भारतीय संविधान में मूल अधिकार हैं। ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, सभी स्टूडेंट, सभी भाइयों, सभी बहनों से मेरा एक ही निवेदन रहेगा कि अपने प्यार के रूप में हमें लाइक और सब्सक्राइब बिल्कुल करते जाएं, क्योंकि यहाँ पर क्या है ना, यहाँ पर आपसे देखो सब्सक्राइब करने से, लाइक करने से कुछ नहीं होता है, बस ये है कि समय से नोटिफिकेशन मिल जाएगा। देखो अनलाइक करने से भी कुछ नहीं होता, ना आपको घाटा मिलेगा ना हमको घाटा मिलेगा। सब्सक्राइब करने से भी कुछ नहीं होता है, ठीक है ना। बस ये है ना सर, समय से आप देखो अनसब्सक्राइब कर देना, कोई दिक्कत नहीं रहेगी, लेकिन सिलेक्शन के बाद। क्लियर? ये सर कोई नहीं कहेगा। कोई ये कहेगा कि sir Guruji world exam study या कोई भी अन्य परिवार है, यूट्यूब पर बहुत सारे परिवार है ना, तो उनको अनसब्सक्राइब करने के लिए कहे, मैं कहता हूँ सर एक बार सिलेक्शन ले लो ना, ताल ठोंक कर धुआं धुआं कर दो एक बार सिलेक्शन को, फिर सरकारी सीट के लेने के बाद आप टेंशन मत लेना, अनसब्सक्राइब कर देना। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, क्वेश्चन नंबर इक्कीस का राइट आंसर जाएगा सर डी के साथ, इक्कीस ए हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, क्योंकि हम जब भी छः से चौदह वर्ष की बात करते हैं, छियासीवां संविधान संशोधन की बात करते हैं, और अनुच्छेद पूछे तो इक्कीस ए, संशोधन पूछे तो ये कितने, अगर क्वेश्चन में ये आए कि अनुच्छेद इक्कीस ए में क्या है, तो छः से चौदह वर्ष के बच्चों के लिए शिक्षा निःशुल्क होनी चाहिए। क्वेश्चन में पिछली बार ये भी आया था कि छः से चौदह वर्ष के बच्चे थे, छः से बारह वर्ष के थे, छः से दस वर्ष के थे, तो आंसर क्या जाएगा छः से चौदह। नीचे आंसर आपका नहीं है, कोई बात नहीं। क्वेश्चन नंबर है कि व्यक्तिगत स्वतंत्रता के लिए निम्नलिखित में से कौन सी रिट याचिका दायर की जा सकती है? मैंडेमस, परमादेश, हैवियस कार्पस एंड को वारंटो, अधिकार प्रक्षा एंड सो यहाँ पर उत्प्रेषण। तो यहाँ पर देखो परमादेश होता है, बंदी प्रतिरक्षण होता है, ये इंग्लिश वर्ड है, अधिकार प्रक्षा होता है, उत्प्रेषण होता है। रिट की बात करते हैं, याचिका जो दायर करी जा सकती है वो दोस्तों व्यक्तिगत स्वतंत्रता के लिए बंदी प्रत्यक्षीकरण, ऑप्शन नंबर चला जाएगा बी के साथ, इस चीज़ को याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, मत देने का अधिकार होता है, बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन है, very very most important question. मत देने का अधिकार क्या होता है? राजनीतिक अधिकार हो गया, नागरिक अधिकार हो जाएगा, आर्थिक अधिकार हो जाएगा, कानूनी अधिकार, जल्दी से कमेंट करेंगे, बताइएगा। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर जाएगा सर जी वो किसके साथ चला जाएगा? वो चला जाएगा सर, बच्चे कह रहे हैं सर राजनीतिक अधिकार चला जाएगा। भैया जी यहाँ पर राजनीतिक अधिकार हो जाएगा क्या? बिल्कुल हो जाएगा, ऑप्शन नंबर चला जाएगा एक के साथ, क्योंकि मत देंगे हम कहीं ना कहीं राजनेता से जुड़ा होगा और कहीं ना कहीं राजनीति से जुड़ा होगा। Question number twenty four, second last question, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राज्य के नीति निर्देशक तत्व, हमने आपको कहा कि नीति निर्देशक तत्व किसके लिए होते हैं? ये राज्य की कल्याणकारी योजनाओं के लिए होते हैं। हमने आपसे कहा मौलिक अधिकार किसके लिए होते हैं? ये आपके खुद के लिए होते हैं, हमारे लिए होते हैं, आपके लिए होते हैं, ठीक है। राज्य के नीति निर्देशक तत्व जो हैं कहाँ से लिए गए हैं? आयरलैंड के संविधान से लिए गए हैं।
और मूल अधिकार कहाँ से लिए गए हैं? यूएसए से लिए गए हैं। मूल कर्तव्य कहाँ से लिए गए हैं? रूस से लिए गए हैं, ठीक है, ये याद रखिएगा। फिलहाल अगर हम बात करते हैं 36 से इक्यावन, तो हमने आपको बताया था कि इक्यावन में अंतर्राष्ट्रीय शांति होती है। पहला ही क्वेश्चन था, शायद दूसरा क्वेश्चन था, ऑप्शन नंबर चला जाएगा सर सी के साथ इस क्वेश्चन का राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर 25, संविधान में कल्याणकारी राज्य की अवधारणा किसमें निहित है? वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट, ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं, गलत हो जाते हैं। लेकिन अगर क्वेश्चन नंबर आपने अभी मैंने जो कहा वो सुना होगा, अगर सही से ना, सही से वीडियो अगर आप नहीं देखते हैं ना तो क्वेश्चन गलत कर जाएंगे। देखो अभी भी आंसर गलत कर रहे हैं। हमने अभी आपसे क्या कहा था? हमने अभी आपसे ये कहा था कि नीति निर्देशक तत्व जो होते हैं वो राज्य के लिए होते हैं। अभी हमने आपको ऐसे ही बनाया था, ऐसे बताया था, ऐसे गोला करके, तो आपने नहीं सुना क्या? भैया जी इतना थोड़ा सेंस आप रखा करो ना, हाथ जोड़कर निवेदन है, ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में बहुत जल्दी गलत होते हैं, प्रेशर होता है। यहाँ तो सर कोई प्रेशर नहीं है आप, आपके ऊपर, अभी कोई प्रेशर नहीं है, आप समझो इस चीज़ को। राज्य के लिए भैया हो जाएंगे। जब मैंने कहा मेरे खुद के लिए हो, आपके लिए हो, वो सर आपके हो जाते हैं मौलिक अधिकार। समझ रहे हैं ना साहब, समझो इस चीज़ को मेरे भाई। नीति निषेध तत्व हो जाएंगे जो अनुच्छेद 36 से इक्यावन के तहत दिए जाते हैं और आयरलैंड के संविधान से लिए गए हैं। भैया ताल ठोक के सब्सक्राइब कर लें चैनल को। आप क्या है सर 25 क्वेश्चन देख चुके हैं और भैया जी हम थोड़ी देर में नेक्स्ट क्लास के लिए आते हैं। आप सभी के परिवारों को जय हिंद मेरा, और यूं ही आप हमेशा माता पिता परिवार जो भी आपके घर में है उनके साथ हमेशा ऐसे ही मुस्कुराते रहें, ये मुस्कान आपकी हमेशा बनी रहे, ईश्वर से हम यही कामना करते हैं। Thanks for watching video. GURUJI WORLD EXAM STUDY, love you all. जय हिंद, वंदे मातरम, आदाब, सत श्री अकाल, जय महाकाल, इंकलाब जिंदाबाद। GURUJI WORLD के टेलीग्राम से ज़रूर जुड़ जाएं, जिससे आपको आगामी नोटिफिकेशन के साथ साथ पीडीएफ मटेरियल भी प्राप्त होता रहे। वंदे मातरम। प्यार में सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कर दीजिएगा।